रणजी ट्रॉफी बढ़ोदा के लिए खेलने वाले विश्णू सोलंकी पर दुखों का पहा टूट पड़ा है इस खिलारी की नवजाद बच्ची के बाद अब पिता का भी निधन हो गया वो भूबने इश्वर में चंडी गल के खलाफ रणजी ट्रॉफी खेल रही थी इस बारे में जब उन्हें पता चला तो उन्होंने अपने घरवालों से कहा कि वो मैच के बाद पिता की अंतिम संस्कार में शामिल होंगी लेकिन देर होने के चलते उनके पिता का अंतिम संस्कार कर दिया गया विश्णू इस दोरान वीडियो कॉल पर थी बढ़ोधा टीम के मैनेजर ने विश्णू के पिता के निधन की खबर दी मीडिया रिपोर्ट के मताबिक विश्णू ने वीडियो कॉल पर ड्रसिंग रूम के एक कोने में बैठ कर पिता का अंतिम संस्कार देखा राजिसंग के सचेप अजीत लेले ने बताया कि सोलंकी को घर जाने के लिए कहा गया था लेकिन विश्णू ने मना कर दिया बता दे कि विश्णू सुलंकी के पिता खरीब दो महीने से विमार थे और मेडिकल एमर्जंसी से चूच रहे थे विश्णू अगर जाने का फैसला भी लेते तो वक्त पर घर नहीं पहुँच पाते पिता के निधन से पहले विश्णू सुलंकी ने अपनी रवजात बेटी को भी खो दिया था सुलंकी की बेटी का जन्म दस फरवरी को हुआ था और जन्म के तुरनबाद खराब सी हत के चलती इस दुनिया को छोड़ कर चली गई बेटी के निधन ने विश्णू को चक छोड़ दिया था लेकिन वो अपनी बेटी का अंतिम संसकार कर मैदान मूंतरे और अपनी टीम के लिए शतक ज़़ा बढ़ोदा क्रिकेट एस्सियेशन ने उन्हें रियल हीरो बताया है उनकी इस दिलेरी वाली पारी को देख कर हर कोई सलाम कर रहा है वही सौराष्ट के लिए ररची ट्रॉफी खेल रहे बल्लेबाद शेल्डन जेक्शन ने ट्वीट कर लिखा कि मैं जितने खिलारियों को जानता हूँ शायद ही कोई इतना टफ प्लेयर हो मेरी ओर से विश्णू और उनके परिवार को सलाम मैं चाहूंगा कि अभी ऐसे और शतक उनके बल्ले से निकलते दिखें